Hi friend, this is Mahesh here and welcome back to our channel once again. Friends, in this video we are going to analyze the Nifty and Bank Nifty for tomorrow, that is 9 September. At the same time हम लोग देखेंगे कि आज का ट्रेडिंग सेशन कैसे रहा और किस तरीके से ट्रेड करना था। फर्स्ट ऑफ ऑल आप अगर चैनल पे नए होंगे तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ये ऑल का बटन ज़रूर सिलेक्ट कर लीजिएगा, क्योंकि आप कोई भी नया वीडियो आएगा तो मिस नहीं करेंगे। आप देख सकते हो फ्रेंड्स, हम लोग जो आपके लिए वीडियो बना रहे हैं, एनालिसिस कर रहे हैं, कल भी मैंने आपको लेवल दी थी और आज आप उसका रिजल्ट ज़रूर देख लो। अब मैंने आपको क्लियरली कहा था कि मार्केट में एक सिंपल कॉन्सेप्ट मैंने कहा था कि अगर मार्केट में इस लेवल के ऊपर मार्केट रहता है तो आपको बुलिश ही प्ले करना है। इवन ये मॉर्निंग पे मैंने आपको यहाँ पे बता दिया था कि मार्केट बुलिश ही रहने वाला है। आज as per the concept of market direction market की क्लोजिंग ऊपर होनी चाहिए, मोस्ट प्रोबेबल चांसेस यही है। अब देखो मार्केट धीरे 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 नीचे आया और यहाँ से सपोर्ट बनाते हुए ऊपर की तरफ गया। नाउ यहाँ पे क्या है कि चलो खैर बहुत लोगों ने यहाँ पे कॉल बाय किए होंगे तो हंड्रेड परसेंट उनको लॉस हुआ ही होगा, क्योंकि देखो क्या होता है, एक्सपायरी का डे है, अगर आप कॉल बाय करोगे और मार्केट धीरे धीरे नीचे आएगा, फिर यहाँ तक भी क्या ना, आप जाके एक टास्क देता हूँ मैं आपको, सेवनटीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड का कॉल का हाई इस पहले कैंडल में कितने रुपए पे लगा, फिर यहाँ नीचे आने के बाद आप देखो निफ्टी तो ऊपर है, राइट। आप एक चीज़ चेक करो कि निफ्टी का हाई इस जगह पे था, फिर बाद में यहाँ पे लगा, फिर भी सेवनटीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड कभी भी अपने हाई को तोड़ नहीं पाया। तो ये सारी चीज़ें क्या है, तो this that is a decay. तो आप अगर इस जगह पे ट्रेड करते हो और यहाँ प्रॉफिट बुक करते हो तो वो अच्छी चीज़ है। अब यह कैसे आप ट्रैक करोगे वो सारी चीज़ें बताऊंगा। देखो पहली बात, एक्सपायरी के डे के समय आपको कुछ चीज़ें याद रखनी है। आपकी as a option buyer entry जो होनी है बहुत सही जगह पे होनी चाहिए। अगर यहाँ पे आप कहीं एंट्री कर लेते हो और मार्केट यहाँ पे आपको दिखता है कि साइडवे जा रहा है, तो इसी समय पे आपको एग्जिट हो जाना है, राइट, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक आपको ये बड़ा लॉस शो करेगा। एज अ ऑप्शन सेलर हम लोग इस कंडीशन को थोड़ा सा रेजिस्ट कर सकते हैं, ले सकते हैं, right, but as a option buyer बड़ा मुश्किल होता है। So I will tell you the reason behind that कि आपकी एंट्री यहाँ कैसे हो सकती थी। अब आप थोड़ी सी चीज़ें ऑब्जर्व करो, यहाँ पे टाइम क्या था, वन ओ क्लॉक के फिफ्टीन मिनट पे हैमर बनी, इसके बाद में ब्रेकआउट आ गया वन फिफ्टीन, फिर एक डोजी टाइप पॉज कैंडल बनी और एग्जैक्टली ये रेटेस्ट की कैंडल बनी और यहाँ से मार्केट नीचे आया one to one forty five. Now now I am going to show you something. अगर आप यहाँ पे देखोगे, देखो ये जो कॉल्स है, यहाँ पे मैं आपको कुछ चीज़ें एक्सप्लेन करूँगा, यहाँ से आप लोगों को कॉन्सेप्ट समझ में आएंगे। जस्ट अ मिनट, का कलर चेंज करने तो दो, राइट। अब देखो ये जो रेड कलर की लाइन है ये पुट्स है और ये जो ये है कॉल है। अब सुबह से देखो कि पुट सेलिंग काफ़ी हेवी थी और मार्केट में कंटिन्यू चल रही थी, but at the same time call selling भी कंटिन्यू चल रही थी, बट पुट सेलिंग हेवी थी क्योंकि मार्केट गैप अप ओपन होता, दैट इज ऑब्वियस थिंग कि पुट सेलिंग ज़्यादा ही रहेगी और वो बढ़ भी रही थी। बट उसके बाद में आप देखोगे ना तो कहीं ना कहीं इसके बाद में ये टोटल ओ आई चेंज की बात चल रही है, ये धीरे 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 फ्लैट होते गया, बट कॉल सेलिंग बढ़ते गई, उस वजह से मार्केट में हल्के से डीप आने लगे। This is the chart of Nifty actually, ये आप प्राइस भी देख सकते हो। जैसे जैसे ये हुआ तो मार्केट फ्लैट हुआ और यहाँ पे एक डीप आ गया, निफ्टी में भी डीप आ गया, राइट। अब इस कॉन्सेप्ट को समझो आप। अब यहाँ पे अचानक से क्या हुआ ना, जो रेड कलर की लाइन है, पुट सेलर्स यहाँ से निकले और कॉल सेलर्स बढ़ गए, इनको क्रॉस किया। This was a complete trap. ये हुआ ऑलमोस्ट वन ओ क्लॉक के आसपास। आप देखो ये जो लो लगा है, अब ये लो लगने के बाद एग्जैक्टली पुट सेलर्स यहाँ से फिर से बढ़ने लगे और कॉल सेलर्स यहाँ पे कम होने लगे। तो यहाँ पे आपके लिए एक कंडीशन बनी थी। अब आप बोलोगे कि सर देखो यहाँ पे तो पुट सेलर्स नीचे आ गए, कॉल सेलर, तो हम कॉल क्यों ना सेल करें? तो उसके लिए मैंने आपको लेवल दिए कि भाई 17,691 ये जो लेवल दिया है, ये मार्केट यहाँ पे आके हैमर बना के बैठा हुआ है, तो आप क्यों सेल करोगे? इस लेवल के नीचे जाओगे तो सेल करोगे, राइट। तो लेवल ने ऑलरेडी इसके पास सपोर्ट ले लिया था और एक कैंडल ग्रीन बन चुकी थी, तो आपका सेल करने का सवाल नहीं आता। So how the level is going to help you वो आप समझो। सिर्फ वो डेटा पे आप चेक नहीं कर सकते या ट्रेड नहीं बना सकते। अब यहाँ पे क्या हुआ, आपके लेवल पे भी ट्रेड मिला और ओपन इंटरेस्ट ने भी आपको बता दिया कि पुट सेलर बढ़ने लगे, कॉल सेलर्स कम होने लगे। अब ये जो टाइम है ऑलमोस्ट 115 टू 120 का ट्रेड है, राइट। अब उसके बाद में देखो क्या हो गया, भाग गया सब। तो दैट इज़ द थिंग कि आप इस चीज़ों को समझो कि 115 टू 130 ये टाइम है, इस समय पे आपको एंट्री नहीं बनती थी। अच्छा चलो ये नहीं बनाना है तो यहाँ से आप ट्रेड कर सकते हो, ये ग्रीन बनने के बाद। उसके बाद में आप देखोगे तो एग्जैक्टली ट्रेंड लाइन का भी ब्रेकआउट हुआ यहाँ पे, राइट। ये ट्रेंड लाइन को आप चेक करोगे तो वो भी आपको क्लैरिटी मिल जाएगी, ये ट्रेंड लाइन का भी एक ब्रेकआउट मिल जाएगा। तो एग्जैक्टली आपको यहाँ पे भी एंट्री मिल सकती थी या फिर आपको एग्रेसिव यहाँ पे भी एंट्री कर सकती थी, ये आपको एंट्री मिल सकती है एज ऑप्शन बायर, अच्छा प्रॉफिट आप कर सकते थे इस जगह पे, राइट। सो बट आप ये देख सकते हो कितना सही लो लगा हुआ है अपने लेवल पे और किस तरह से मार्केट ने सपोर्ट जोन बना दिया। और एक कुछ रीजन बताऊंगा आपको कि क्यों मैं इतना पॉजिटिव था मार्केट में इतनी बड़ी मूवमेंट होने के बाद। आप Telegram पे जाके चेक किया होगा तो आपको ये दिख गया होगा कि मेरा मैसेज अब ऑलमोस्ट टेन ओ क्लॉक के आसपास है, my view is up for me as per the setup direction is up, but it may show negative candle. कितना इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट आप देख लो, it may show negative candle, तो ऐसा आपके होने चाहिए छोटे से। Upside means I am not having any call, मैंने पुट सेल की हुई है, अगर मार्केट आता भी है नीचे या फिर साइडवेज भी जाता है तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बट आपको और कुछ चीज़ें बताता हूँ, यहाँ पे आप सारी चीज़ें देख ही सकते हो। एग्जैक्टली अगर आप यहाँ पे देखोगे, चलो मैं आपको फिन निफ्टी को बताता हूँ। जब हम लोग ये डिस्कशन कर रहे थे तो आप देखो कि फिन निफ्टी में यहाँ पे लो लगा, उसके बाद में यहाँ पे लो लगा, तो हर समय पे हायर लो बनते गए। जब यहाँ पे निफ्टी कहीं ना कहीं लोअर लो बनाते जा रहा है तो फिन निफ्टी सपोर्ट ले रहा था और यहाँ पे ऑलमोस्ट ब्रेकआउट हो गया बाद में। तो ये क्लैरिटी थी कि फिन निफ्टी यहाँ पे नीचे नहीं आ रहा था, हम फिन निफ्टी को ट्रेड नहीं करते थे, ब्रेकआउट हो या कुछ भी हो, बट मैं आपको चीज़ें बता रहा हूँ किस तरीके से ट्रेड होता है। अब आप बैंक निफ्टी को भी देखो, बैंक निफ्टी में भी हमारी एक लेवल थी, इस लेवल के ऊपर क्लियर कट टीएम वाले लोगों को सबको पता है, कोर्स वाले, कि यहाँ पे बाय करके चलना है। अब आप यहाँ पे चीज़ों को ऑब्जर्व करोगे तो क्लैरिटी क्या है बैंक निफ्टी में, ऊपर गया, यहाँ पे टाइम पास किया, फिर एक ब्रेकआउट आया। हमारा टारगेट पहला ये था, ठीक है, फोर्टी थाउजेंड नाइन्टी फोर कैसे निकालना है वो आपको पता है। फिर मार्केट नीचे आया, फिर यहाँ पे फेक डाउन साइड मूव दिया, फिर से यहाँ पे देखो हायर लो बनते गए, ये लो ये लो, हायर लो बनते गए। अब ये ब्रेकआउट करने वाला है, फिर से इसने ऊपर का टारगेट हमें दे दिया। अगर आप पुट सेल करके बैठे हो तो बिंदास इस जगह पे डरना नहीं है, ठीक है। यहाँ पे आप रहो या फिर आपको एक अपॉर्चुनिटी मिल जाती है, यहाँ से फिर से पुट सेल करो, आपको अच्छा प्रॉफिट बनेगा। तो इस तरीके से प्रॉपर एंट्री आप लोगों को करनी चाहिए, इस तरीके से आप अच्छा प्रॉफिट कर सकते हो। तो निफ्टी के लिए भले ही आपको थोड़े से लोअर लो बन रहे थे, but that was a trap and it was confirm by the OI data as well as bank Nifty और फिन निफ्टी हमें सपोर्ट कर रहे थे। बाकी चीज़ें मैंने आपको कोर्स में एक्सप्लेन की हुई है। और एक इंपॉर्टेंट चीज़, कुछ चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, 11,832 का मैं जनरली बताता नहीं, बट आज के डेट में बता रहा हूँ कि यहाँ पे मैं और प्रॉफिट मतलब पुट सेल नहीं कर पाया because I was busy in another account. 11,832 का प्रॉफिट बुक हुआ है, but at the same time आप चेक करोगे this is the another account, तो ऑलमोस्ट आप इसे देख सकते हो। आपको चाहिए तो मैं इसको ये देख सकते हो 19,000 मतलब ऑलमोस्ट 20,000 के आसपास प्रॉफिट है टोटल। बट आप इसे देखोगे इसमें ऑलरेडी मैं टेन टू ट्वेल्व थाउजेंड बुक कर चुका हूँ, ten thousand plus already profit book है। तो ये पूरे स्ट्रैटेजी में थर्टी थाउजेंड प्लस हो चुके हैं। ये आज नहीं, ये पहले किया हुआ है, ये 3 दिन की स्ट्रैटेजी है, इसमें इतना बन चुका है। तो इसको मुझे मैनेज करना था। आप देख सकते हो सेवनटीन थाउजेंड सेवन फिफ्टी के कॉल में ऑलमोस्ट नाइनटीन थाउजेंड का लॉस है, ट्वेंटी थाउजेंड का लॉस इसमें ही है। बट हम लोगों ने बाकी चीज़ें सेवन फिफ्टी से ऑलमोस्ट सेवनटीन थाउजेंड का प्रॉफिट किया। ये सारे इस तरीके से चीज़ें करेंगे कभी भी कोई। और सेवनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड भी आप देखो इलेवन थाउजेंड का प्रॉफिट है। तो ये भी मुझे अकाउंट हैंडल करना होता है, तो थोड़ा सा बिजी रहते हैं हम लोग। ये मैं आप लोगों को क्यों दिखा रहा हूँ, दैट इज़ ओनली शोइंग, ये मैं इसीलिए शो कर रहा हूँ कि आपको मोटिवेशन मिले कि सही चीज़ें करते हैं तो आप भी प्रॉफिट बना सकते हो, राइट। बट गलत चीज़ें करोगे तो फिर वो दिक्कत हो जाएगी। वो मुझे इलेवन थाउजेंड मतलब ट्वेल्व थाउजेंड से वहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड या थर्टी थाउजेंड लेके जाना मुश्किल नहीं था, बट ये भी तो करना है, ठीक है। तो बहुत पीछे नहीं लगना है पैसों के प्रॉफिट के, आपका पैसा आना कम और जाना ज़्यादा होगा। You have to focus on the process. But first of all again मैं आगे कंटिन्यू करने के लिए कुछ चीज़ें बताता हूँ कि कल एक बड़ा इंपॉर्टेंट दिन है, राइट। तो उसके लिए मैं आपको एक अनाउंसमेंट, तो कल के दिन मेरा बर्थडे है नाइन सितंबर, तो उस खुशी में हम लोग यहाँ पे एक डिस्काउंट कूपन देंगे जिनको भी एनरोल करना है। अभी यहाँ पे कूपन अवेलेबल नहीं है, बट वीडियो मिलते तक आपको कूपन अवेलेबल हो जाएगा। तो you will get the one discount offer. आप उसे लेके इस कोर्स में अगर चाहते हो तो आप एनरोल हो सकते हो, right. Each and everything is explain there. आप यहाँ पे जाके जो भी कंटेंट है, ओवरव्यू है, सारी चीज़ें पढ़ सकते हो। If you are interested you can join. So एक और एक खुशी की बात है, अगर आपने यहाँ पे देखा होगा तो we reach to the thirty five thousand. Video share करोगे तो जल्दी हम लोग फोर्टी थाउजेंड पे भी पहुंच जाएंगे और we have to cross fifty thousand very soon, right. तो आप लोगों का सपोर्ट है, इसीलिए हम लोग यहाँ तक आ चुके हैं और इसीलिए मैं ये सारी चीज़ें आप लोगों के लिए करता हूँ। तो फ्रेंड्स ऐसे ही आप लोग शेयर करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए, तो हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो अब पहले देखते हैं निफ्टी को। अब देखो, हाँ, ये बैंक निफ्टी का स्पॉट का चार्ट है। बैंक निफ्टी में देखो, जैसे हम लोग बात कर रहे थे कि डब्ल्यू पैटर्न बन रहा था, यहाँ से नीचे फिर ऊपर फिर नीचे, और इसका ब्रेकआउट होने वाला या हो गया जो भी है, ठीक है।
हम लोग यहाँ से मैं आपको बाइंग का सजेशन दे रहा हूँ। अब देखो यहाँ पे एक फेक अप डाउन मूव नीचे आया, फिर से बैंक निफ्टी ऊपर। अब आप देखोगे तो कहीं ना कहीं जो हाई है ऑलमोस्ट 41,830 के आसपास है और ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है 40,106 की, ये जो हाई लगा हुआ है इसके ऊपर आज बहुत अच्छा ब्रेकआउट हो चुका है। निफ्टी में देखोगे थोड़ा आज के डेट में निफ्टी में अभी भी ये हाई के थोड़ा दूर पैटर्न है, राइट। थोड़ा आप देखोगे तो हल्का सा दूर ही है, तो निफ्टी में कहीं ना कहीं उतना स्ट्रांगनेस नहीं है आज के डेट में भी आप देखोगे तो इस चीज़ में कहीं ना कहीं ये जोन जो है इसके ऊपर तो आ चुका है, बट अभी भी यहाँ पे एक मूवमेंट बाकी है। लेकिन क्या ये इसके पहले निगेटिव हो जाएगा? हो सकता है, राइट, क्योंकि अभी सब लोग यहाँ पे बाय करके चले गए होंगे। अगर यहाँ रिटेलर लोगों ने बाय किया हुआ है तो यहाँ पे नीचे में एक फिर से पॉज कैंडल बन सकती है। और एक दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये जो आज का लो है और ये जो कैंडल का है यहाँ पे एक छोटी सी गैप बैठी हुई है, तो शायद ये यहाँ पे पॉज करके इस गैप को फिल करके अगर इस लेवल को काटेगा ना तो आपको इस हाई के आसपास, मतलब ये जो लेवल है यहाँ पे हाई पे जाने के लिए टाइम नहीं लगेगा, यहाँ तक मार्केट ज़रूर जाएगा। इस चीज़ को हमेशा याद रखो, राइट। ऑलमोस्ट 18,000 के आसपास है, लेकिन ये जो गैप है ये थोड़ा सा कंसर्न है, इसीलिए यहाँ पे पॉज कैंडल बन सकती है। अगर रिटेलर बाय करके गए तो शायद हो सकता है कि मार्केट में फिर से पॉज लिया जा सकता है। तो इसीलिए कुछ ने कुछ लोगों ने पूछा पूछा था कि कॉल बाय करके, देखो नहीं करना चाहिए जनरली। अगर आप इंट्राडे कर रहे हो तो उसका माइंडसेट अलग होता है, पोजिशनल ट्रेडिंग का माइंडसेट अलग होता है। सो, अब देखते हैं कि हम लोगों को इंट्राडे में अगर ट्रेड करना है तो एग्जैक्टली कौन से लेवल के ऊपर ट्रेड करना पड़ेगा, कहाँ पे बाय हो सकता है, कहाँ पे पोजीशन बन सकती है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग देखते हैं हमारे सीधा चार्ट को। अब देखो सबसे इंपॉर्टेंट लेवल, जैसे मैंने कल भी आपको बताया था, इंपॉर्टेंट लेवल जो हमारी आ रही है इस चीज़ को समझ जाते हैं। 17,860 और 836 एक इंपॉर्टेंट जोन है, राइट। अगर इस जोन के ऊपर अगर मार्केट निकलता है, गैप अप होता है और इसके ऊपर सस्टेन हो जाता है और प्राइस एक्शन शो करता है और ओआई डेटा कंफर्मेशन देता है, तभी हम लोग लॉन्ग जाएंगे, तब मार्केट में ऊपर की मूवमेंट हो सकती है, राइट। फर्स्ट ऑफ ऑल अब ट्रैप तो किया जा सकता है, अगर मार्केट यहाँ से रेजिस्टेंस लेता है तो फिर से यहाँ पे फॉल भी हो सकता है, लेकिन 836 के नीचे अगर अच्छा प्राइस एक्शन बनता है, अच्छी कैंडल बनेंगे तभी शॉर्ट करेंगे, अदरवाइज नहीं। दूसरी चीज़, ये जो जोन है 17,800 का और 780 का, ये इंपॉर्टेंट जोन है, यहाँ पे मार्केट टाइम पास करेगा। अगर प्राइस एक्शन बनेगी, हायर लोज और ओआई डेटा में कंफर्मेशन, वो चीज़ मैं जनरली पहले बता देता हूँ किस तरह का ट्रेंड है। अगर यहाँ पे मिलता है तो हम लोग ज़रूर लॉन्ग जाएंगे 836 टू 860 के टारगेट के लिए। बट ये लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको बिल्कुल ही मतलब आप नज़रअंदाज मत करना, ये बिल्कुल काम में। नीचे के भी लेवल्स हैं, वो लेवल्स मैं आपको Telegram पे प्रोवाइड करूंगा। बैंक निफ्टी के लेवल्स होते हैं, बट अभी मेरे पास इतना टाइम नहीं है। बैंक निफ्टी के लेवल्स मैं आपको Telegram पे हो सके तो मैं सुबह प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा। आप Telegram चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लेना। Telegram चैनल की लिंक आपको यहाँ पे मिल जाएगी। इस लिंक को आप सीधा कॉपी करके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे आपको मिल जाएगा, इसको कॉपी कीजिएगा और ज़्यादा जाके Telegram पे पेस्ट कर दीजिएगा, तो आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो। That is the most important thing, right. और दूसरी चीज़, अगर यहाँ पे आप लोगों को कल के डेट में मैं आपको पहले बता दे रहा हूँ, कल मेरा पहली बात तो बर्थडे है, ठीक है। दूसरी चीज़, हमारे महाराष्ट्र में गणपति सभी लोग बिठाते हैं, बाहर भी बिठाते होंगे, मुझे इतनी आइडिया नहीं है, तो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट दिन है, कल गणपति विसर्जन है, तो उस वजह से हम लोग थोड़ा घर पे प्रोग्राम होता है, तो उस वजह से मैं शायद बिजी रहूँगा। हालांकि कल ऑफिस के लिए मुझे हॉलीडे है, बट फिर भी कल मुझे थोड़ा सा घर के काम भी है, उसमें मैं थोड़ा सा फंक्शन है तो बिजी रहूँगा, at the same time birthday भी है, तो एक दिन तो रिलैक्स रहते हैं। तो शायद मैं कल कल अगर मुझे लगा तो ही बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली तो हो सके तो ही मैं ट्रेड करूँगा, अदरवाइज़ वो पॉसिबल नहीं होगा। बट अगर आप लोग मुझसे जुड़ना चाहते हैं, अगर सीखना चाहते हैं, तो आप हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। अगर प्रोग्राम को ज्वाइन करना है उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मिल जाएगी, आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो और वहाँ पे आपको कूपन भी, डिस्काउंट कूपन मिल जाएंगे। तो always check the available offers. और ये ऑफर्स आज मतलब कल मेरा बर्थडे 9 सितंबर को, कल तक आपको यहाँ पे अवेलेबल मिलेगी, उसके बाद में ये ऑफर नहीं रहने वाली। तो आप चाहते हो तो ज्वाइन करो, अदरवाइज दैट्स फाइन. यहाँ पे भी लर्निंग बहुत सारी मिलती है। तो thank you for being with us, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी।